नमस्कार, मैं हूं अंकिता धवन, Nation Speaks देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर आप सभी के बीच लेकर हाजिर हो चुके हैं, जिसमें सुबह सवेरे दिल दहला देने वाला मामला एक सामने आया है। ट्रेन में ही फायरिंग का मामला सामने आया है। कहाँ का ये मामला है, कितने लोगों की जान अब तक चली गई है और क्या उनको कुछ मुआवजा मिलने वाला है, पूरी खबर लेकर आप सभी के बीच हाजिर हो चुके हैं। आपको बता दें कि जयपुर मुंबई एक्सप्रेस में सोमवार सुबह रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के एक कांस्टेबल ने अपनी ऑटोमेटिक राइफल के साथ जो है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को गोली मार दी है, यानी कि अपने साथी को ही गोली मार दी है। और इसके बाद जब ये पूरा घटनाक्रम हुआ, वो दूसरे डिब्बे में चले गए थे और वहां पर जो तीन पैसेंजर्स थे, यानी कि जो यात्री सफर कर रहे थे, उन्हें भी गोली मार दी गई, यानी कि तीन यात्रियों को भी गोली मार दी गई है। और कुल मिलाकर अभी तक चार जो है लोग अपनी जिंदगी गंवा चुके हैं। आपको बता दें कि घटना के वक्त ट्रेन गुजरात से महाराष्ट्र जा रही थी। फायरिंग पालघर रेलवे स्टेशन के पास ट्रेन के कोच बी पांच में हुई है। जवान को उसकी राइफल के साथ अरेस्ट भी कर लिया गया है। एस्कॉर्ट ड्यूटी पर थे एएसआई और कांस्टेबल। आरपीएफ के मुताबिक घटना सुबह लगभग पांच बजे की बताई जा रही है, यानी कि पांच बजकर तेईस मिनट की ये पूरी घटना बताई जा रही है। आरोपी कांस्टेबल चेतन कुमार चौधरी और एएसआई टीकाराम मीणा एस्कॉर्ट ड्यूटी पर थे। चेतन ने टीका पर फायरिंग के बाद तीन और लोगों को गोली मार दी, जिससे जिसके कारण जो है उनकी मौत की खबर भी सामने आई है। लेकिन अभी तक इन कारणों का पता नहीं चल पाया है कि आखिरकार इतनी बड़ी घटना को जो है अंजाम क्यों दिया गया था, इतनी बड़ी वारदात क्यों की गई है। यानी कि ट्रेन में फायरिंग का मामला जो सामने आया है, पहले अपने ही साथी को गोली मार दी गई, फिर उसके बाद अगले जब वो आगे की तरफ निकले, दूसरे कोच की तरफ वो जब निकले तो वहां पर उन्होंने तीन यात्रियों को भी गोली मार दी। तो क्या महज एक लड़ाई थी या एक गुस्सा ही था या कुछ और कहानी थी, ये तो पूछताछ के बाद ही पता चलेगा। और पुलिस ने छानबीन भी शुरू कर दी है, आगे की जो कार्रवाई है वो शुरू भी हो चुकी है। घटना सुबह पांच बजकर तेईस मिनट की बताई जा रही है। आपको बता दें कि इसके बाद जो है दहिसर स्टेशन के पास ट्रेन से उतरकर जो आरोपी था वो फरार हो गया। गिरफ्तारी के बाद जवान को पूछताछ के लिए बोरीवली पुलिस स्टेशन ले जाया गया है। पूछताछ के बाद फायरिंग की वजह का जो है उनके कारणों का अब पता चल पाएगा। महाराष्ट्र के पालघर में दौड़ती हुई जयपुर मुंबई एक्स ट्रेन में ताबड़तोड़ फायरिंग हो चुकी है और अभी तक कुल मिलाकर चार लोगों की जान भी चली गई है। हालांकि जो आरोपी था वो मौके से ही फरार हो चुका था, जिसके बाद उन्हें पकड़ भी लिया गया था और बाद में जब उन्हें पकड़ लिया गया तो मीरा रोड के पास से उन्हें पकड़ा गया। और उसमें ये बताया जा रहा है, मुख्य कारण अभी तक ये बताया जा रहा है कि जो आरोपी है वो मानसिक तनाव से वो जूझ रहे थे, यानी कि काफी ज्यादा जो है उनका मानसिक लेवल था वो खराब चल रहा था। कुछ ना कुछ चीजें जो थी उन्हें काफी ज्यादा परेशान भी कर रही थी, जिसके बाद ये पूरी घटना को अंजाम भी दिया गया। इधर जो है घटना को लेकर पश्चिमी रेलवे की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि पालघर स्टेशन पार करने के बाद एक आरपीएफ कांस्टेबल ने चलती जयपुर एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर गोलीबारी शुरू कर दी थी। उसने एक आरपीएफ एएसआई और तीन अन्य यात्रियों को गोली मार दी है, जिससे उनकी मौत हो चुकी है। वहीं फायरिंग के बाद दहिसर स्टेशन के पास कांस्टेबल ट्रेन से बाहर कूद गया। आरोपी सिपाही को हत्या समेत हिरासत में ले लिया गया है। अधिकारियों ने बताया है कि आरोपी कांस्टेबल चेतन कुमार चौधरी ने अपने एस्कॉर्ट ड्यूटी प्रभारी टिकाराम मीणा को चलती ट्रेन में गोली मार दी और उसके बाद वो वहां से मौके पर मौके से जो है फरार भी हो चुके थे। और हालांकि अभी तक मुख्य कारणों का पता नहीं चल पाया है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि जो आरोपी है वो मानसिक तनाव से जूझ रहे थे। और साथ ही साथ ये भी बयान अब सामने आने लगे हैं कि जो मृतक है उनके परिजनों को मुआवजा भी सरकार की तरफ से मिलने वाला है। और इसके बाद जो है डीआरएम का भी बयान सामने आ गया है। उन्होंने कहा है कि सुबह करीब पांच बजे ये पता चला कि आरपीएफ कांस्टेबल जो एस्कॉर्टिंग ड्यूटी पर थे उन्होंने गोली चला दी है और अपने साथी को भी मार दिया। और साथ ही साथ जो यात्री थे जो सफर कर रहे थे तीन यात्रियों को भी गोली मार दी है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि यात्री के जो परिजन है यानी कि उनके जो घर वाले हैं उन्हें मुआवजा भी दिया जाएगा और क्या मुख्य कारण है उसका भी जल्द से जल्द पता लगाया जाएगा ताकि आने वाले समय में ऐसी कोई वारदात दोबारा से देखने को ना मिले। क्या कुछ अपडेट्स इस मामले को लेकर आते रहेंगे, Nation Speaks आप तक यूं ही पहुंचाता रहेगा। लेकिन तब तक के लिए आप बने रहिए Nation Speaks के साथ और Nation Speaks के यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।